अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो देखिए, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी। तो आप वीडियो देखिएगा बिना स्किप किए, आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, इधर ले लिया है मैंने एक किलो कद्दू, जो मैंने जो बीज का पार्ट होता है वो मैंने निकाल दिया है इसका, और इसे अच्छी तरह से छील कर तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड्स, बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आंखों की रोशनी बढ़ाता है और विटामिन और आयरन से भरपूर मात्रा में है इसके अंदर। तो इसे अच्छी तरह से छील कर तैयार कर लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए, छील लिया है इसे सारा। तो एक लेंगे हम कद्दूकस और उससे क्रश करके इसे तैयार कर लेंगे। तो देखिए, एक बॉल में इसे अच्छी तरह से क्रश करके तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, आप इसे बच्चों को खिलाइए, बड़ों को खिलाइए, बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। आप हफ्ते में लगातार इसे खिलाइए तो आंखों की रोशनी बढ़ जाएगी और बच्चों की हड्डियां भी मजबूत होंगी इससे। तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो देखिए, अच्छी तरह से इसे क्रश कर लिया है। तो चलिए इसे बना लेते हैं। तो देखिए, गैस पे रख दिया है मैंने कढ़ाई और कढ़ाई में डाल देंगे देसी घी। एक चम्मच देसी घी में ही इसे बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए, घी को कर लेते हैं अच्छी तरह से गर्म, और जैसे घी हमारा गर्म हो जाता है हम डाल देंगे इसमें क्रश किया हुआ कद्दू। तो देखिए, सारा का सारा कद्दू ऐड कर दिया है इसके अंदर, और इसे दो तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेते हैं। जब तक इसका थोड़ा सा कच्चापन ना निकल जाए जब तक हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। तो देखिए, इसे लगातार हम चलाते रहेंगे। फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लग रही है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा। और आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं तो वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो देखिए, अच्छी तरह से इसे भून लिया है घी के साथ में। तो इसमें ऐड करेंगे दूध। तो इसमें डाल दिया है मैंने एक कप भरकर दूध। दूध की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रखिएगा, कम या ज़्यादा, लेकिन फुल क्रीम ही लीजिएगा। इस टाइम पे आप मलाई भी डाल सकते हैं इसके अंदर। तो देखिए, इसे पका लेते हैं हम दो तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से, जब तक ये सारा सूख ना जाए दूध। और ये दूध सूखते ही हमारा देखिए, ये जो हमने कद्दू डाला है ये भी अच्छी तरह से गलकर तैयार हो जाएगा। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसे गलने में। तो देखिए, इसे दो तीन मिनट हो गए हैं भुनते हुए। तो मैंने इसमें ऐड कर दिए चीनी। आप चीनी की जगह गुड़ भी डाल सकते हैं इसके अंदर। तो फिर से भून लेते हैं इसे।
तो देखिए इसमें दूध सूख चुका है तो थोड़ा ही रह गया है बस, इसे और अच्छी तरह से भूनेंगे। तो देखिए इसे लगातार इस तरीके से ही भूनते रहेंगे हम। तो इसमें डालेंगे हम कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो देखिए मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाले हैं इसके अंदर, किशमिश, बादाम और कद्दू के बीज, मगज़ और काजू मैंने इसके अंदर ऐड कर दिए हैं। आपके पास जो भी हो आप उसे ऐड कीजिएगा। तो देखिए इन्हें डालकर भी अच्छी तरह से चला लेते हैं। तो देखिए इसे डालकर अच्छी तरह से फिर से भूनेंगे हम दो तीन मिनट के लिए। तो जितना भी इसमें दूध था, जितना हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे उतना ही ये टेस्ट में अच्छा डबल लगता है। तो देखिए हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा फ्रूट कलर, जिससे थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा, मैंने इसलिए डाला इसके अंदर। तो दो मिनट के लिए अच्छी तरह से फिर से भून लेते हैं इसे। तो देखिए भूनते भूनते देखिए कुछ इस तरीके का हो गया है ये। तो लग रहा है ना फ्रेंड्स कितना लाजवाब से देखने में ही, खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो आप मेरे कहने से एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बच्चों को तो इसे ज़रूर खिलाइएगा। तो देखिए ये बनकर हो गया है तैयार। मैंने इसे ऊपर से गार्निश कर दिया है इसके ऊपर मावा। आप चाहें तो डालिए, अदरवाइज़ स्किप कर दीजिएगा। तो मेरे पास था, मैंने डाल दिया है इसमें और इसे मावे को डालकर भी अच्छी तरह से चला लेते हैं, इससे टेस्ट अच्छा हो जाता है। तो अच्छी तरह से चला लेते हैं इसे। तो इसमें डालेंगे थोड़ा सा इलायची का पाउडर, जिससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी रेसिपी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। तो मज़ेदार सी रेसिपी हमारी तैयार है। इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा घी और डाल देते हैं। तो लीजिए हमारा kaddu ka halwa बिल्कुल बनकर तैयार है। कितना लाजवाब सा लग रहा है देखने में। तो इसे सर्व कर लेते हैं। तो देखिए मैंने इसे सर्व कर लिया है। तो ऊपर से गार्निश कर दिया है थोड़ा सा मावा और और बादाम, काजू और लगा दिए हैं मैंने। तो फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा भूलिएगा।
और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। तो फ्रेंड्स, अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो इस हेल्दी सी रेसिपी को आप कब बना रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलती हूँ आपसे ऐसी ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।